पूर्वोत्तर के राज्य Sikkim में सैलाब ने तबाही मचा रखी है। बादल फटने के बाद जलजले का जख्म जो है वो हर तरफ दिखाई दे रहा है। तीस्ता नदी का जल, अब माफ कीजिएगा, बता दें कि प्रलयकारी बहाव अपने साथ सब कुछ यहां पर बहा ले जाने पर आमदा है। आने वाले कुछ घंटे राज्य पर फिर से भारी पड़ सकते हैं। रिपोर्ट देखिए।
Sikkim में सैलाब से तबाही मची हुई है। बादल फटने के बाद जलजले का जख्म हर ओर दिखाई दे रहा है। तीस्ता नदी का प्रलयकारी बहाव अपने साथ सब कुछ बहा ले जाने पर आमादा है, लेकिन ये तबाही की बानगी भर थी। आने वाले कुछ घंटों में फिर से वही सैलाब का सितम दिख सकता है। हम ये क्यों कह रहे हैं बताएंगे, लेकिन Sikkim की मौजूदा स्थिति क्या है ये जान लीजिए। Sikkim में सेना के 22 जवान अभी भी लापता हैं, जबकि एक जवान का रेस्क्यू किया जा चुका है।
Flash floods in the lhonak Lake in the northern Sikkim area. The Teesta river got flooded and the Lachen Valley especially got affected. It's got some army establishment there. Also the release of water from the Chungthang Dam, which led to sudden increase in the water flow. It added to the problem. And there are about 23 army personnel who are missing and 41 vehicles who are stuck in the slush as of now. All the relief and rescue efforts are on. See, as more information keeps coming, we will let you know. As of now, rescue efforts are going on.
रात के अंधेरे में बादल फटा और सुबह जब उजाला हुआ, चारों तरफ तबाही के निशान बिखरे पड़े थे। सैलाब के आगे जो आया वो बहने लगा। जहां तक नजरें जा रही हैं सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा है। जानकारी के मुताबिक लोहनक झील के ऊपर देर रात करीब 1:30 बजे के आसपास बादल फटा। इसके बाद लोचन घाटी में तीस्ता नदी में अचानक बाढ़ आ गई। नदी का जलस्तर अचानक 15 से 20 फीटर तक बढ़ गया। इसके बाद नदी से लगे आसपास के इलाकों में पानी भर गया। कई घरों में भी नदी का पानी घुस आया। तीस्ता नदी का पानी सेना के जवानों के लिए काल बनकर आया। नदी से लगे इलाके में ही आर्मी कैंप था, जो बाढ़ की चपेट में आने के बाद बह गया और यहाँ खड़ी कई गाड़ियां डूब गईं।
अचानक से एक क्लाउडबर्स्ट हुआ और इस बादल फटने के कारण से अचानक यहाँ के जो तीस्ता नदी है, teesta river में पानी करीब 10 से 15 मीटर तक उफान पे चला गया और साथ ही साथ जो चांगथांग रिवर डैम है, उस डैम से अचानक से पानी भी छोड़ा गया था।
झील फटने के बाद कैसे तबाही मची, इसे इसरो की सैटेलाइट तस्वीरों के जरिए समझिए और अंदाजा लगाइए कि तबाही और जल प्रलय कितना भयानक रहा होगा। पहले इन तस्वीरों को देखिए।
17 सितंबर और 28 सितंबर को ली गई तस्वीरों में लोहनक झील का क्षेत्रफल 162.7 और 167.4 हेक्टेयर दिखाई देता है। वहीं त्रासदी के बाद की तस्वीर से पता चलता है कि झील का क्षेत्रफल आधे से कम बचा है और अब इसमें लगभग 60.3 हेक्टेयर इलाके में पानी दिख रहा है। यानी लोहनक झील के 105 हेक्टेयर में भरा पानी बह गया और तेज रफ्तार से यही पानी Sikkim के निचले इलाकों में गया, जिससे भयंकर तबाही मची। वहीं सैलाब में लापता लोगों को खोजने के लिए सेना की ओर से रेस्क्यू अभियान चलाया जा रहा है, जबकि 4000 से ज्यादा लोगों को सुरक्षित बचाया जा चुका है। तीस्ता नदी के जलस्तर बढ़ने से कलिम्पोंग, दार्जिलिंग, अलीपुरद्वार और जलपाईगुड़ी सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। Sikkim और देश के बाकी हिस्सों के बीच मुख्य संपर्क राष्ट्रीय राजमार्ग 10 भी कई जगहों पर बह गया।
Sikkim से सिलीगुड़ी जाने वाला मेन लाइफलाइन जातीय सड़क 10 पूरे पूरी बंद है। उद्धार कार्य चल रही है और Sikkim और बंगाल प्रशासन इसको लेके तीस्ता का जो रिवर में जो लोग बैठे थे उन लोग को वहां से रिकवर कर लिया और जितना घर वगैरह Sikkim और तीस्ता का साइड में Sikkim और तीस्ता का जो रिवर है उनमें से जितना घर बड़ी है वो सब पूरा पूरी खराब हो चुकी है। फिलहाल Sikkim का जो लाइफलाइन है आप देख रहे हैं उसका वर्तमान सिचुएशन अभी तक बंद है। प्रशासन इसके ऊपर काम कर रही है।
भारी बारिश की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में दिक्कत आ रही है और आगे भी बहुत ज्यादा भारी बारिश होने की आशंका है। Sikkim में बिगड़े हालात के बीच सीएम प्रेम सिंह तमांग भी बाढ़ प्रभावित इलाकों में राहत बचाव कार्य का जायजा लेने पहुंचे। मुख्यमंत्री ने रेस्क्यू ऑपरेशन को तेज करने के निर्देश दिए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग से बात की, उन्हें मदद का भरोसा दिया। वहीं शिक्षा विभाग की ओर से मंगन, गंगटोक, पाकयोंग और नामची जिलों में स्थित सभी स्कूल 8 अक्टूबर तक बंद कर दिए गए हैं। Sikkim में भयंकर बाढ़ की वजह से कई पुल ध्वस्त हो गए हैं। जहां कल तक सड़कें थीं वो आज नदी बन गई हैं और बादल फटने से आई तबाही ने Sikkim के लोगों को कभी न भूलने वाला दर्द दे दिया है। Bureau report, Zee Media.